हेलो एवरीवन, आप सभी का इस वीडियो पर स्वागत है। तो बायोटेक्नोलॉजी में ही आता है एक टॉपिक gene cloning, यानी कि gene cloning होता क्या है और gene cloning की विधि ये क्या होती है, इन सब के बारे में आज अपन चर्चा करने वाले हैं। अब पहली बात तो ये आ रही होगी आपके दिमाग में कि जीन की क्लोनिंग करवाना, यानी कि जीन एक तरह का डीएनए का पार्ट होता है, उसकी क्लोनिंग करवाना क्यों ज़रूरी है? क्योंकि जैसे कई बार देखा होगा कि जो शुगर के रोगी वगैरह होते हैं, यानी कि जिनको डायबिटीज़ होता है, इनमें क्या होता है, इंसुलिन के इंजेक्शन वगैरह इनको लगाए जाते हैं। तो बड़े पैमाने पर इंजेक्शन का प्रोडक्शन करने के लिए, यानी कि उत्पादन करने के लिए क्या करते हैं कि ये जो इंजेक्शन वगैरह होते हैं इनको बनाने के लिए क्या करते हैं कि क्लोनिंग कराई जाती है। अब जीन है, एक तरह का इंसुलिन का जीन ही तो होता है इंसुलिन, तो उसमें क्या करते हैं कि उसकी क्लोनिंग कराई जाती है जीन की, इंसुलिन के जीन की, जिससे कि बहुत सारे बड़े पैमाने पर हमको इंसुलिन के इंजेक्शन प्राप्त हो जाते हैं। तो gene cloning करवाने का मकसद यही है। अब gene cloning होता क्या है कि इसमें एक ही जीन, यानी कि डीएनए का एक जो पार्ट होता है कि बहुत सारी प्रतिलिपि यानी कि कॉपीज़ तैयार कराई जाती हैं। इसमें क्या करते हैं कि पुनर्योगित डीएनए अणुओं को जीवाणु अथवा फेज में रोगित रोपित कर दिया जाता है ताकि डीएनए के अनेक प्रारूप उत्पन्न कर सकें। ये वाली लाइन का मीन्स आपको बाद में समझ आएगा, पहले इसका मेथड समझ ले gene cloning का कि होता क्या है इसमें। Gene cloning में क्या होता है कि अपन को ये जैसे ई कोलाई होता है बैक्टीरिया, उससे क्या लिया जाता है प्लाज्मिड। इसके साथ खुद का सर्कुलर डीएनए भी है और साथ में क्या है प्लाज्मिड भी पाया जा रहा है इसके पास। तो प्लाज्मिड का काम क्या है, एक तरह के वेक्टर की तरह काम करता है, यानी कि वाहक की तरह काम करता है। ये डीएनए अणुओं को क्या करता है कि जोड़ने का काम करता है अपने साथ और अदर उसमें ऑर्गेनिज्म में ट्रांसफ़र करने का, यानी कि बैक्टीरिया में ट्रांसफ़र करने का काम करता है, जिसके द्वारा कॉपी बनाई जा सके। तो ये क्या है, वेक्टर, एक तरह का प्लाज्मिड वेक्टर वाहक हो गया। तो इससे क्या करा अपन ने, ई कोलाई बैक्टीरिया से आइसोलेट आइसोलेट ऑफ प्लाज्मिड, यानी कि प्लाज्मिड का पृथक्करण कर लिया है। फिर उसके बाद में डोनर सेल से क्या लिया है, डीएनए, जिसको अपन जिसकी अपन ने कॉपीज तैयार करनी है, तो डीएनए फ्रेगमेंट्स हैं। अब इनको क्या करेंगे कि आइसोलेट आइसोलेट ऑफ प्लाज्मिड और जो डीएनए फ्रेगमेंट हैं इन दोनों को जोड़ करके, हाँ और एक और बात, इनको लिया कैसे है डीएनए फ्रेगमेंट वगैरह, इनको रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस एंजाइम की सहायता से कट करा है, क्योंकि रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस एंजाइम जो क्या होता है कि जो एक निश्चित सीक्वेंस से काटने का काम करता है डीएनए के अणुओं को, तो यानी कि जीन्स को निश्चित सीक्वेंस से काटने का काम करता है। तो अपन ने प्लाज्मिड को और ये जो डीएनए फ्रेगमेंट है इनको जोड़ दिया है, तो जो बना उसको बोलते हैं रिकॉम्बिनेंट डीएनए, इसको बोलते हैं यानी कि पुनर्योगित डीएनए या रिकॉम्बिनेंट प्लाज्मिड या पुनर्योगित प्लाज्मिड। अब इसको क्या किया है, रिकॉम्बिनेंट प्लाज्मिड या डीएनए को किस में ट्रांसफ़र कर दिया है, ई कोलाई के अंदर। अब ई कोलाई के अंदर ट्रांसफ़र कर क्यों किया है, क्योंकि एक तरह का ई कोलाई बैक्टीरिया होता है, एशेरिकिया कोलाई जिसको बोलते हैं। इसमें ये जैसे रिप्रोडक्शन वगैरह करेगा ई कोलाई, तो बहुत सारी कॉपियाँ तैयार करेगा, यानी कि क्लोन्स बनाएगा, यानी कि बड़े पैमाने पर जीन की क्लोनिंग करता जाएगा अपने जनन के थ्रू। तो क्लोन्स तैयार हो जाएँगे इस तरह से। अपन ई कोलाई में वापस से इस प्लाज्मिड को ट्रांसफ़र कर दिया तो क्या होगा कि बहुत सारे जीन्स के जो फ्रेगमेंट्स हैं अपन को मिल जाएँगे, जो बहुत कम थे पहले अब ज़्यादा मिल रहे हैं, यानी कि कॉपीज़ अपन को प्रतिलिपियाँ मिल रही हैं। तो इसका मेन मकसद यही होगा कि gene cloning, यानी कि जीन की क्लोनिंग करवाने का। तो अपन डायग्राम से तो समझ लिया है, अब इसको थ्योरेटिकल समझते हैं। तो पहला है विधि वांछित जीन का पृथक्करण। वांछित जीन यानी कि डिजायर्ड जीन, यानी कि जिसको अपन ने कॉपीज तैयार करनी है, तो वांछित जीन को दाता डीएनए से, अब जिससे ले रहे हैं वही तो है, उससे रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लिएज एंजाइम की सहायता से पृथक कर लेते हैं, ठीक है। यह एंजाइम डीएनए को एक निश्चित सीक्वेंस से काटता है, यानी कि जो अपन को डीएनए की कॉपी बनानी है, यानी कि जीन की, उसको क्या कर लेते हैं, रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लिएज एंजाइम की सहायता से कट कर लिया जाता है, कर लिया पृथक। अब प्लाज्मिड का पृथक्करण और चीरना, प्लाज्मिड सर्कुलर स्ट्रक्चर है, उसको रेखीय बनाना, यानी कि उसको क्या करना है कि जीवाणु ई कोलाई में सर्कुलर डीएनए प्रेजेंट होता है जिसको बोलते हैं प्लाज्मिड। अब इस प्लाज्मिड को सर्कुलर कर लिया जाता है, यानी कि रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लिएज की हेल्प से किससे, ई कोलाई बैक्टीरिया से काट ले, निकाल लिया जाता है, चीर लिया जाता है। फिर उसके बाद में ये दो स्टेप हो गए। अब थर्ड है पुनर्योगित डीएनए का फॉर्मेशन। पृथक किए हुए जीन, ये वाला जो जीन अपन ने लिया था डिजायर्ड जीन भी बोल सकते हैं इसको, यानी कि वांछित जीन को, और किसको, ये जो प्लाज्मिड है जिसको अपन ने पृथक किया था ई कोलाई बैक्टीरिया से, इनको लाइगेज एंजाइम की सहायता से, हम जानते हैं कि जो लाइगेज एंजाइम है ये जोड़ने का काम करता है डीएनए को उसके साथ में, वेक्टर के साथ, यानी कि प्लाज्मिड के साथ की हेल्प से प्लाज्मिड में डाल दिया जाता है। इस प्रकार से जो संकर डीएनए अपन को मिला, यानी कि जो प्लाज्मिड के साथ में जुड़ के मिला, उसे बोलते हैं पुनर्योगित या संग डीएनए, और, और प्लाज्मिड को क्या बोलेंगे, पुनर्योगित प्लाज्मिड। अब उसके बाद में फोर्थ स्टेप क्या आता है कि ई कोलाई में प्लाज्मिड का प्रवेश। अब जो ये पुनर्योगित प्लाज्मिड है इसको क्या करेंगे अपन, ई कोलाई के अंदर वापस से यानी कि मिश्रित करा देंगे, यानी कि क्यों करवा रहे हैं कि भाई ये जो जनन करे तो बहुत सारी कॉपी मिल जाए। तो ये वाला स्टेप यहाँ ख़त्म कि ई कोलाई में प्लाज्मिड का प्रवेश हो गया, जो अपन को रिकॉम्बिनेंट प्लाज्मिड मिला था। अब फिफ्थ स्टेप आता है जीन की क्लोनिंग अथवा बहु, हाँ तो फिफ्थ स्टेप आता है जीन की क्लोनिंग अथवा बहुगुणन, यानी कि जीन की क्लोनिंग का अर्थ है जीन का कॉपीज तैयार करना। तो ये लास्ट स्टेप है। इसमें क्या होता है कि जीवाणु ई कोलाई के विभाजन के फलस्वरूप बहुत सारी समान प्रतिकृति बन जाती है, यानी कि अपन ने जैसे ई कोलाई में प्लाज्मिड का जैसे प्रवेश कराया था फोर्थ स्टेप के अंदर, तो जो ये gene cloning करेगा, यानी कि अपनी संख्या में वृद्धि करेगा, क्योंकि ये बैक्टीरिया है ई कोलाई, तो ये जैसे रिप्रोडक्शन वगैरह करेगा तो ये बहुत सारी कॉपीज़ बना देगा। तो जीन की क्लोनिंग अथवा बहुगुणन वाले में अपन ने पढ़ लिया है कि जीवाणु ई कोलाई के विभाजन के फलस्वरूप बहुत सारी समान प्रतिकृति बनाई जा सकती हैं, और ऐसा है प्रोडक्शन से हो सकता है जीवाणु के रिप्रो, इस टाइप से जीवाणु के क्लोन द्वारा बहुत सारी समान प्रतिकृति बनाई जा सकती हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें, और अगर कोई दिक्कत हो तो कमेंट सेक्शन में लिखना ना भूलें। Okay, thank you.